फिर आज नए टॉपिक के साथ, और आज जिसका अध्ययन करेंगे वो हैं राजस्थान के प्रमुख संत। ये जो क्वेश्चन है ये सभी परीक्षाओं के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जो कि गत परीक्षाओं में आए हुए हैं। तो प्रतियोगी परीक्षाओं में आए हुए ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन सुमिलित करना है, विश्नोई संप्रदाय जिसकी प्रमुख गद्दी कहाँ है? मुक्काम नोखा जैसलमेर में। दूसरा जसनाथी संप्रदाय जिसकी प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? कातियासर बीकानेर में। दादूपंथी संप्रदाय नरेना जयपुर में। प्रमुख गद्दी कहाँ है दादू संप्रदाय की? नरेना जयपुर में। रामसनेही संप्रदाय की सिंहथल बीकानेर में। तो ये चारों ही सुमेलित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित संतों में से किसने अपने लेखन में मेवाती बोलियों का प्रयोग नहीं किया था? तो जिसने नहीं किया वो है सुंदरदास, क्योंकि सुंदरदास ने जिसका प्रयोग किया वो किया था हिंदी भाषा का। ये सर्वाधिक पढ़े लिखे संत थे। ऑप्शन ए में लालदास दे रखा है, चरणदास, सुंदरदास और सहजोबाई। तो अपना राइट उत्तर हो जाएगा सुंदरदास। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के संत पीपा के गुरु कौन थे? तो उत्तर हो जाएगा संत पीपा के गुरु कौन थे? रामानंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत दरियावजी द्वारा रामसनेही संप्रदाय की शाखा कहाँ स्थापित की गई थी? तो ये की गई थी रेण में। कहाँ स्थापित की गई थी? दरियावजी द्वारा रेण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्ति संत रजब संबंधित है, संबंधित थे। रजब दास किससे संबंधित थे? तो ये दादूपंथ संप्रदाय से संबंधित थे। और पूछा जाए कि रजब जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये सांगानेर जयपुर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत और उनके संप्रदाय को सुमेलित करना है। तो रामानुज ने जो संप्रदाय चलाया वो विशिष्ट द्वैतवाद चलाया, माधवाचार्य ने चलाया था द्वैतवाद, निम्बारकाचार्य ने चलाया था द्वैताद्वैतवाद और वल्लभाचार्य ने चलाया था शुद्ध द्वैतवाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाशुपत नामक शैव संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? तो लकुलिश है। कौन है? लकुलिश। नेक्स्ट क्वेश्चन, फुलडोल उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ये रामसनेही पंथ द्वारा मनाया जाता है और कहाँ मनाया जाता है? शाहपुरा भील वाड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यकालीन मेवात के प्रसिद्ध संत कौन है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लालदास। कौन है? लालदास, जिनका जन्म धोलीदू अलवर में 1540 में हुआ था और इनकी प्रधान पीठ नंगला जहाज भरतपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत भूरी बाई अलग का कार्यस्थल था। तो कहाँ था संत भूरी बाई का कार्यस्थल? मेवाड़। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलखिया संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी लालगिरी ने अलखिया संप्रदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत पीपा की गुफा कहाँ स्थित है? तो ये गागरोन में स्थित है। पीपा की छतरी गागरोन में है और मंदिर समदड़ी बाड़मेर में स्थित है। संत पीपा की गुफा टोडाराय सिंह टोंक में है। यहाँ गागरोन में तो संत पीपा की छतरी है। संत पीपा की गुफा टोडाराय सिंह टोंक में है। संत पीपा की छतरी गागरोन में है। और मंदिर पूछा जाए तो संत पीपा का समदड़ी बाड़मेर बाड़मेर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामस्नेही संप्रदाय की शाहपुरा शाखा के संस्थापक कौन थे? तो रामचरण जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत मीराबाई का जन्म स्थान कुड़की वर्तमान में राजस्थान के किस जिले में है? तो ये पाली में है। और मीराबाई का जन्म कब हुआ था? चौदह सौ अठहत्तर में कुड़की पाली में इनका जन्म हुआ था संत मीराबाई का। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन दादूपंथ की प्रमुख पीठ कहाँ स्थित है? तो ये नरेना जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादूपंथ के नागा उप संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? तो सुंदरदास, जो राजस्थान का शंकराचार्य भी कहा जाता है सुंदरदास जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा वैष्णव संप्रदाय नहीं है? निष्कलंक, ए ऑप्शन निष्कलंक, बी ऑप्शन है निम्बारक, सी ऑप्शन है लालदासी, चौथा है वल्लभ। तो अपना सही उत्तर हो जाएगा लालदासी, सही उत्तर हो जाएगा। वैष्णव संप्रदाय कौन सा नहीं है? लालदासी संप्रदाय वैष्णव संप्रदाय नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामस्नेही संप्रदाय की प्रमुख पीठ गद्दी कहाँ स्थित है? तो ये शाहपुरा भीलवाड़ा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बखनाजी संतदास जी, बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन। बखनाजी संतदास जी, जगन्नाथ दास जी, माधोदास नामक संतों का संबंध निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के साथ था? तो सही उत्तर हो जाएगा बखनाजी संतदास जी, जगन्नाथ जी, माधोदास जी का संबंध किससे था? दादू पंथ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंभुदड़ा एवं कोडो ग्रंथों में किस संप्रदाय के उपदेश हैं? तो ये जसनाती संप्रदाय के उपदेश हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो संत हरिदास जी निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारहवीं शताब्दी में राजस्थान के रेण, शाहपुरा, सिंहतल, खेड़प्पा किस संप्रदाय की चार प्रमुख पीठें हैं? तो ये रामस्नेही संप्रदाय की। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामस्नेही संप्रदाय के संस्थापक संत चरणदास जी कहाँ पैदा हुए थे? तो सही उत्तर हो जाएगा डिग्गी, सोडा डिग्गी में। संत रामचरण जी का जन्म कहाँ हुआ? सोडा डिग्गी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सलेमाबाद में निम्बारक पीठ की स्थापना किसने की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो ये इस सलेमाबाद में निम्बारक संप्रदाय की जो पीठ थी उसकी स्थापना किसने की? परशुराम देव ने। निम्नलिखित संतों में से कौन सा जन्म से मुसलमान था? तो जन्म से मुसलमान लालदास जी थे, लालदास जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत लालदास के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ए ऑप्शन लालदास की वाणी नामक ग्रंथ दो भागों में विभाजित है। बी ऑप्शन इनका जन्म मेवात प्रदेश में हुआ था, धौलीदू अलवर में। और सी ऑप्शन है ये शादीशुदा थे। चौथा ऑप्शन है सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी में इनका देहांत हुआ था, नहीं सोलह सौ अड़तालीस में इनका देहांत हुआ था। तो राइट आंसर फोर हो जाएगा, ये असत्य है।
और समाधि इनकी शेरपुर अलवर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निरंजनी संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? तो संत हरिदास जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल दादू दयाल के निधन के पश्चात दादू पंथ का उत्तराधिकारी किसे नियुक्त किया गया था? तो ये गरीबदास को नियुक्त किया गया था। और बता दूं कि गरीबदास जी ने खालसा पंथ की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन दादू के शिष्य नहीं है? A option Sundardas, B Rajab, C Dayabai और चौथा है जनगोपाल। तो दयाबाई दादू दयाल की शिष्य नहीं थी दयाबाई और सहजोबाई ये चरणदास जी की शिष्य थी। दयाबाई और सहजोबाई किसकी शिष्य थी? चरणदास जी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीराबाई सदी की कवयित्री है तो सोलहवीं सदी की कवयित्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादू की शिक्षाओं का संकलन दादूवाणी रचित है तो ढूंढाड़ी बोली में रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस संप्रदाय के अनुयायी मेव भी कहलाते हैं? तो लालदासी के जो लालदासी संप्रदाय के जो अनुयायी है वो मेव भी कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस युगम को चुनिए जिसकी जिसके जिनके दोनों संत रामानंद के शिष्य थे। तो धन्ना और पीपा का जो गुरु था वो गुरु थे वो रामानंद जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सहजोबाई खाल सहजोबाई के गुरु कौन थे? तो चरणदास। सहजोबाई और दयाबाई दयाबाई दोनों के गुरु कौन थे? चरणदास जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाम्भोजी का जहाँ प्रवचन करते थे वह स्थान क्या कहलाता था? तो सांथरी। सांथरी में प्रवचन करते थे जाम्भोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन, विष्णु संप्रदाय का संस्थापक कौन माना जाता है? तो जाम्भोजी को माना माना जाता है। और कहते हैं कि जाम्भोजी ने चौदह सौ पिचासी में समराथल में विश्नोई संप्रदाय की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारायणा खालिस्तान का जाना माना केंद्र है तो किसका केंद्र है? दादू पंथ का। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामस्नेही संप्रदाय के संस्थापक संत रामचरण के गुरु कौन थे? तो कृपाराम। रामचरण जी के गुरु कौन थे? कृपाराम जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नारी संत दयाबाई शिष्या थी तो संत चरणदास जी की शिष्या थी दयाबाई और सहजोबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के कौन से प्रसिद्ध संत बीकानेर के कतियासर से संबंधित हैं? तो सिद्ध जसनाथ जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीरा द्वारा चित्तौड़गढ़ परित्याग के समय मेवाड़ का शासक कौन था? तो विक्रमादित्य मेवाड़ का शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी रचना मीराबाई की है? तो पदावली है वो मीराबाई की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत पीपा का जन्म स्थल निम्नलिखित में से कौन सा है? तो संत पीपा का जो जन्म हुआ था वो चौदह सौ पच्चीस में हुआ और गागरोन में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस संत और रामानंद के शिष्य ने अपने राज्य को त्याग करके गुरु मंडली में सम्मिलित हो गए थे? तो संत पीपा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जसनाथी संप्रदाय के नियमों की संख्या कितनी है? तो छत्तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादू और उनके शिष्यों की रचनाएं अधिकतर किस भाषा में है? तो ये ढूंढाड़ी भाषा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत गुणसागर व नाममाला किस संत द्वारा रचित हैं? तो ये दादू द्वारा रचित है। संत गुणसागर और नाममाला दादू द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा मीराबाई का जन्म स्थान है? तो कुड़की पाली में हुआ। कब हुआ? चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में मीरा का जन्म हुआ कुड़की पाली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस सम, किस समाज सुधारक ने अपने शिष्यों में उनतीस नियमों का पालन करने हेतु जोर दिया था? तो ये जाम्भोजी ने। और जन्म पूछा जाए जाम्भोजी का तो पीपासर नागौर में हुआ। कब हुआ? चौदह सौ इक्यावन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे राजस्थान के कबीर के नाम से भी जाना जाता है? तो दादू दयाल को। Very very important question. Next question, Sant Laldas के लिए अच्छी तरह से संत लालदास के लिए अच्छी तरह से जाने जाते हैं कौन? सांप्रदायिक सद्भाव के लिए संत लालदास को जाना जाता है। सही सुमेलित करना है तो देखते हैं जसना जसनाथ जी, इनका जो प्रमुख स्थल था वो कतियासर बीकानेर था। शीतला माता प्रमुख मंदिर कहाँ है? चाकसू जयपुर में है। जाम्भोजी इनका प्रमुख स्थल है मुकाम नोखा और जीण माता इनका जो मंदिर है वो रेवासा सीकर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन दादूपंथी उप संप्रदाय नहीं है? तो चंडाल इसमें हो जाएगा। खालसा दे रखा है, नागा खाकी, तो चंडाल यानी कि दादू पंथ का उप संप्रदाय नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जोधपुर में महामंदिर में राजस्थान के किस संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है? तो ये नाथ संप्रदाय की प्रमुख गद्दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न निम्न को सुमेलित कीजिए, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही चयन करना है। तो संत और उनका जन्म स्थान बताना है। रामदास का जन्म भीकम कौर में हुआ था। रामदास का जन्म कहाँ हुआ? भीकम कौर में। जसनाथ जी का जन्म हुआ था कतियासर बीकानेर में। दरियाव जी का जन्म हुआ था जेतारण पाली में। चरणदास का जन्म हुआ था डेहरा अलवर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन निम्न में से कौन दादू पंथ की शाखाओं में सम्मिलित नहीं है? तो इसमें विरक्त भी सम्मिलित है, खाकी भी सम्मिलित है, गौड़ीय सम्मिलित नहीं है, नागा भी सम्मिलित है। तो अपना उत्तर हो जाएगा गौड़ीय। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के प्रमुख संत और उसके उनके द्वारा स्थापित संप्रदायों के संबंध में कौन सा युग्म सही है? तो हमें सही बताना है। रामचरण जी इन रामस्नेही संप्रदाय शाहपुरा, लालगिरी जी अलखिया संप्रदाय बीकानेर इनकी प्रधान पीठ है, और हरिदास जी यानी रामचरण जी रामस्नेही संप्रदाय शाहपुरा, लालगिरी अलखिया संप्रदाय बीकानेर, हरिदास जी निरंजनी संप्रदाय गाडा नागौर में प्रमुख पीठ है। संतदास जी ने जो संप्रदाय चलाया वो गुद्दड़ संप्रदाय पर प्रधान पीठ इनकी दातड़ा भीलवाड़ा में। तो चारों ही सही हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी और पिता का नाम लोहट लोहट जी था? तो जाम्भो जी का। जाम्भो जी की माता का नाम हंसा देवी और पिता का नाम लोहट जी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस संत द्वारा सत्यभामा जी नुरुसन की रचना की थी? तो ये मीराबाई ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादू पंथ का साहित्य किस भाषा में संग्रहित है? तो ढूंढाड़ी भाषा में संग्रहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माधोदास जी आदि संतों का संबंध किस संप्रदाय से माना जाता है? तो दादू पंथ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, संत मावजी का संबंध किससे है? तो डूंगरपुर से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में उदरिया उंदरिया पंथ किसने प्रचलित किया था? तो भीलों ने। उदरिया पंथ किसने प्रचलित किया था? भीलों में, भीलों में यह प्रचलित है। Next question, question number sixty four, Mantra Raj Prakash, very very important. Mantra Raj Prakash किस संत के आध्यात्मिक विचारों का संकलन है? तो संत हरिदास। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध कायाबेली ग्रंथ की रचना किसने की थी? तो दादू दयाल ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बालिन जी के गुरु कौन थे? तो दादू दयाल जी बालिन जी के गुरु थे। बालिन जी के गुरु कौन थे? दादू दयाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, जसनाथी संप्रदाय की स्थापना किसने की थी? तो जसनाथ जी ने की थी। कब की? चौदह सौ पिचासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा दादू पंथ का उप संप्रदाय नहीं है? खालसा है, खाकी है, सतनाम नहीं है, उत्तरादी है। तो सतनाम अपना उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दादू पंथ की कितनी शाखाएं थी? तो पांच शाखाएं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोक देवता जाम्भोजी का जन्म कब हुआ था? तो चौदह सौ इक्यावन में पीपासर नागौर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक शासक एवं संत पीपा, एक शासक एवं संत पीपा किस स्थान से संबंधित है? तो गागरोन झालावाड़ से सम्मिलित है, संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुमेलित इनमें से सुमेलित नहीं है। तो मीरा, इसका जन्म चौदह सौ अट्ठानवे में हुआ, बिल्कुल सही है। मीराबाई का जन्म चौदह सौ अट्ठानवे कुड़की पाली में हुआ। दादू दयाल का जन्म पंद्रह सौ चौवालीस में अहमदाबाद गुजरात में हुआ, बिल्कुल सही है। संत जसनाथ जी का जन्म चौदह सौ बयासी में हुआ, बिल्कुल सही है। संत चरणदास जी का जन्म पाँच पंद्रह सौ तीन में नहीं हुआ, सत्रह सौ तीन में हुआ था और कहाँ हुआ? डेरा अलवर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न को सुमेलित करना है संप्रदाय और प्रमुख पीठ। गुदड़ संप्रदाय की प्रमुख पीठ कहाँ है? दातड़ा भीलवाड़ा में। नवल संप्रदाय की प्रधान पीठ कहाँ है? जोधपुर में। चरणदासी संप्रदाय की प्रधान पीठ दिल्ली में। अलखिया संप्रदाय की प्रधान पीठ बीकानेर में।